वैसल नमस्ते नमस्ते सर्थ वैसल अपने विशे में बताईए आपकी नौकरी मिलने की प्रक्रिया कैसी रही जरा मुझे विश्तार से अपना अनुभों कहिए सर मैं स्रीनगर से हूँ और मुझे जूनियर एसिस्टन्ट की जॉब एनाइटी स्रीनगर में मिली है फैमिली में पहला गॉर्बेट अपनाई होने के नाते मुझे बहुत गर्व है और मुझे खुशी है कि मुझे लोगों की सेवा करने का मौका मिला है सर जहां मेरी रेक्रीटमेंट हुई है एनाइटी स्रीनगर में मैं उससे सेट्सफाइड हूँ इस जॉब के लिए दो राउंड रिटिन टेस्ट और एक राउंड स्किल टेस्ट का लिया गया और मैं ओवराल उससे खुश हूँ और हम ओवराल मेरिट पे यहां सेलेक्ट मुझे बहुत खुशी है पिछले रोजगार मेले में मेरा एपाइटमेंट लेटर मिलने के बाद मैं आपसे आज सीधा बात कर पा रहा हूँ मुझे ये मोका देने के लिए शुक्री अच्छा फाइजल जी सरकारी नौकरी मिलने के बाद आज आपको लेकर क्योंकि आप अ यह प्रगति देख रहे हैं तो सर नैचरली बाकी यूद भी जिंदगी में सेटल होना चाहते हैं और होफ़ली मेरी इस काम्यावी से वो भी इंस्पायर होके सरकारी नौकर समाज के विकास पे अपना योगदान देना चाहेंगे यहां मैं कहना चाहूंगा कि मेरे पर आपको कितनी मदद मिली व्यक्तिकर दूर्प से आपको क्या बेनिवेट होता है जी सर नए जौइनीज के लिए जो कर्मयोगी प्राड़म मोडियूल बनाया गया है मैंने उसके सभी आठ कोर्स किये हैं ऑनलाइन होने की वज़ए से इन कोर्स को करना बहुत प्रान रह है जिससे मुझे रोज मर्रह के कामों में मदद मिली है आफिस के कामों में मुझे लगता है है इस दोर मे खुड को एपसिकल में रहना बहुत ही जरूरी है आगेचल कर मैं कर्मियोंगी प्लाटफॉर्म से और भी कोर्स करना चाहूंगा जिसके बदाउलत में आसानी से जिंदगी में आगे बढ़ सकूँ फैजल आप जम्मु कश्मीर के युवाओं के असली आवाज है जम्मु कश्मीर का युवाओं विकास के लिए प्रतिबद्ध है जैसे आपने कहां सेटल होना चाहता है आप जैसे युवाओं के मेहनत से ही कश्मीर विकास की नई उचाई पर जुरूर पहुंचेगा और विकास करते रहें क्योंकि सरकारी नोकरी मिल गई इसलिए कोई end of the journey नहीं है यह तो शुरुवात है निरंतर अपने आपको उपर उठाना नहीं नहीं चीजों को सीखना तो अवसर भी अनन्त आते रहते हैं चलिए मेरी बहुत शुब कामना है